जय हिंद, मैं रोशन सिंह उत्तर भारत, उत्तर प्रदेश सुल्तानपुर से हूँ और आप देख पा रहे हैं हमारा खेत 2023 में जिस खेत में प्लांटेशन करना है उस खेत को अभी लगातार उस खेत की देख सकते हैं जुताई हो रही है, कुछ इस तरह आप देख सकते हैं। आप भी अपने खेत की अच्छे से मरम्मत करते रहिए क्योंकि आगे चल के गड्ढा खुदाई और उसके बाद इस खेत का प्रॉपर मैनेजमेंट करना है आपको। मैनेजमेंट तरीके से केला के पौधे आपको खेत में अपने लगाना है। अभी हम हैं अपने खेत पर ही, आपको दिखा रहे हैं वीडियो के माध्यम से। अभी हम हैं अपने खेत पर ही, ले चलते हैं आपको खेत में और आप देखते रहिए कि केला खेत की जुताई कैसे होती है। आपको ले चलते हैं जहाँ पर हमारा तीन हज़ार पौधे का प्लांटेशन है, खेत में ही आपको ले रहे हैं, चल रहे हैं, आप देख सकते हैं। अभी इधर हमारे खेत में जुताई चल रही है और जो सेकंड क्रॉप के लिए पौधा छोड़े थे आप देख सकते हैं वो कुछ ऐसा है। इस समय वीडियो में देख पाएंगे आप, पूरा खेत देखेंगे। इस समय इस खेत में पत्ते की कटाई चल रही है, आप देख सकते हैं। खेत कुछ इस तरीके से दिख रहा है। अभी पत्ते की कटाई इसलिए हो रही है इस खेत में कि इसमें बनाना वीवल लगे थे। यदि जितने भी किसान देख रहे हैं उनके खेत में बनाना वीवल लगा हो तो अपने खेत की पत्तियों को साफ़ कराकर बाहर निकलवा दें, जितने उत्तर भारत किसान हैं। नहीं तो आपके खेत में क्या है, कुछ इस तरह से बनाना वीवल आपके खेत को खाया जाएगा धीरे धीरे करते हुए। आप पूरा खेत देख सकते हैं हमारा कैसा है पूरा खेत। अभी खेत की कंडीशन कुछ इस तरह है और कैसे कैसे मैनेज करेंगे इस खेत को, इसमें आपको बता दें तीन हज़ार प्लांटेशन किया गया है जो सेकंड क्रॉप का पौधा है। और इस खेत को आप देख पाते हैं लगातार इस खेत में क्या है, एक बार फसल कट चुकी है, दूसरी बार सेकंड क्रॉप की है। जितने लोग देखते हैं वीडियो के माध्यम से उनको पता ही होगा। और अभी जो खेत आप साइड में ट्रैक्टर चल रहा है आप देख रहे हैं, इसमें क्या है, दो इस समय 2023 जुलाई में प्लांटेशन होगा इस खेत में, जो ट्रैक्टर से जुताई हो रही है आप देख सकते हैं। और अभी अपने खेत पर ही हैं। खेत में क्या है आपको दिखा रहे हैं छोटा सा, क्यों इस खेत में इस समय अभी पत्ते कट रहे, काटी हो रही है, आप देख सकते हैं। इस खेत में बीटल, बनाना बीवल को आप दिखा रहे हैं, आपको दिखा रहा हूँ। ये पौधे आप देख रहे हैं ना, इस पौधे को देखिए, इसमें बीबल लगा हुआ है बनाना, कुछ इस तरह। एक मिनट, आपको दिखा रहा हूँ, आप देख सकते हैं कुछ इस तरह। पत्ती कटिंग करने का रीज़न यही है कि खेत में कुछ इस तरह लगभग 10 से 15 पौधे में इस तरह का बीबल लगा है। तो इसके रोकथाम के लिए वीडियो आपको मिलेंगी, कैसे रोकथाम करना है। सभी बीबल को हम खुद इनको पकड़ कर रखे हुए हैं। और खेत की आप देख सकते हैं, खेत कुछ इस तरह है अभी पूरा खेत। जिधर पत्ते कट गए हैं उधर उस तरह दिख रहा है और जिधर नहीं कटे उधर ऐसा है अभी खेत, पूरा खेत पूरा। अभी आंधी आई थी तेज़, तो आप देख सकते हैं पत्ते पूरे सब भी फट चुके हैं और पत्ती की जो कटिंग चल रही है कुछ इस तरह देख आप देख सकते हैं, कुछ इस तरह भी खेत दिख रहा है परफेक्ट तरीके से। सेकंड क्रॉप का है। आपको बता दें ये लाइन से लाइन, इधर लाइन से लाइन पौधे की आठ बाई छः है। ये पौधे से पौधे आठ है और इधर इस पौधे से पौधे छः हैं। आठ बाई छः पे ये ग्राफ लगा हुआ है, जिसमें ये पहली बार फसल की कटिंग कर दिया गया है, दूसरी के लिए रखा गया है। आप देख सकते हैं कुछ इस तरह पहला पौधा यहाँ से निकला था और यहाँ पर गिरा है, दूसरे पौधे यहाँ पर रख खड़ा है, आप देख सकते हैं।